नमस्कार, स्वागत है आपका आज के ताज़ा और बड़ी समाचारों में। तो आइए जानते हैं खबरों को बारी बारी से। अगर इससे पहले कि आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबा दें ताकि सभी प्रकार के latest news की जानकारी मिलती रहे। किसान आंदोलन पर प्रकाश सिंह बादल ने वापस किया पद्म विभूषण। जी हां, आपको बता दें कि पंजाब के पूर्व मुख्यमंत्री प्रकाश सिंह बादल ने केंद्र सरकार द्वारा प्रदर्शनकारी किसानों के साथ किसी तरह की सहमति बनने से अपने विरोध में अपना पद्म विभूषण पुरस्कार वापस कर दिया है। पद्म विभूषण पुरस्कार देश का दूसरा सर्वोच्च नागरिक सम्मान है, जो कि प्रकाश सिंह बादल को वर्ष 2015 में मिला था। प्रकाश सिंह बादल की पार्टी शिरोमणि अकाली दल ने कृषि कानूनों के विरोध पर एनडीए से अपना गठबंधन तोड़ लिया है। उन्होंने कहा कि वह सरकार के किसानों के साथ विश्वासघात के खिलाफ अपने विरोध दर्ज करा रहे हैं। हालांकि किसान यूनियन के नेताओं और सरकार के बीच बातचीत चल रही है। पंजाब के शीर्ष खिलाड़ियों और कोचों के एक समूह ने कहा है कि वे अपने पुरस्कार को वापस लौटाएंगे और किसानों के साथ एकजुटता के साथ 5 दिसंबर को दिल्ली में मार्च करेंगे। ओलंपिक हॉकी खिलाड़ी और अर्जुन अवार्डी सज्जन सिंह चीमा ने कहा कि वे कई महीनों से शांतिपूर्ण आंदोलन कर रहे हैं, लेकिन उनके खिलाफ वाटर कैनन और आंसू गैस के गोले का इस्तेमाल किया गया। वहीं पंजाब के मुख्यमंत्री कैप्टन अमरिंदर सिंह ने कृषि कानूनों के खिलाफ राष्ट्रीय राजधानी के बाहरी इलाके में चल रहे किसानों के विरोध प्रदर्शन को लेकर केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह से मिले। दोनों के बीच बैठक के बाद कैप्टन अमरिंदर सिंह ने कहा कि मेरे पास हल करने के लिए कुछ नहीं है, मेरी गृह मंत्री अमित शाह से मामला खराब न हो, इस पर चर्चा हुई। बैठक के बाद मीडिया से बातचीत करते हुए कैप्टन अमरिंदर सिंह ने कहा कि किसानों और केंद्र के बीच बातचीत चल रही है, मेरे पास हल करने के लिए कुछ नहीं है। मैंने गृह मंत्री अमित शाह से बैठक में अपना विरोध दोहराया और उनसे इस मुद्दे को हल करने का अनुरोध किया, क्योंकि यह मेरे राज्य की अर्थव्यवस्था और राष्ट्र की सुरक्षा को प्रभावित करता है। बिजली बिल में खामियों पर ऊर्जा मंत्री का फटकार, बोले फील्ड में निकले अफसर, एजेंसियों के खिलाफ कराएं एफआईआर। जी हां, आपको बता दें कि ऊर्जा एवं अतिरिक्त ऊर्जा स्रोत मंत्री श्रीकांत शर्मा ने गुरुवार को ऊर्जा विभाग की समीक्षा की। उन्होंने यूपीपीसीएल के अध्यक्ष को निर्देश दिए कि आगामी गर्मियों के दृष्टिगत वे स्वयं यह सुनिश्चित करा लें कि प्रदेश में ट्रिपिंग न हो। इसके लिए जो भी आधारभूत सुविधाएं या तकनीकी आवश्यकताएं हैं उन्हें जरूर पूरा कर लिया जाए। सभी एमडीएस की अपने स्तर की तैयारियां अवश्य करा लें।
श्रीकांत शर्मा ने कहा कि यूपीपीसीएल अध्यक्ष डिस्कॉम के सभी प्रबंध निदेशक व निदेशक फील्ड में निकलें, उपकेंद्रों की मॉनिटरिंग के लिए जाएं, सभी नोडल अधिकारी अपने अधीन उपकेंद्रों का भौतिक निरीक्षण जरूर कर लें। उपकेंद्रों पर उपभोक्ता शिकायतों का समय से निराकरण हो, इसमें कहीं कोई कोताही स्वीकार्य नहीं होगी, सभी की जवाबदेही सुनिश्चित की जाएगी। उन्होंने प्रदेश के सभी विद्युत उपकेंद्रों पर सीसीटीवी लगाने के निर्देश दिए हैं। उन्होंने अध्यक्ष यूपीपीसीएल को निर्देशित करते हुए कहा कि उपभोक्ता हित में उपकेंद्रों की डिजिटल निगरानी आवश्यक है। मध्य प्रदेश के खंडवा में बारात लेकर जा रही ट्रैक्टर ट्रॉली पलटी, दूल्हे समेत छह बारातियों की मौत। जी हां, आपको बता दें कि खंडवा के खलवा क्षेत्र में आज विवाह के लिए जा रही एक परिवार की खुशियां मातम में बदल गई। मौजवाड़ी से मेहुली जा रही बारातियों से भरी ट्रैक्टर ट्रॉली अनियंत्रित होकर रोशनी के जंगल में पलट गई। ट्रैक्टर पलटने से उसमें सवार सभी बाराती पुलिया में जा गिरे। पुलिया में गिरने के कारण दूल्हे सहित छह लोगों की घटनास्थल पर ही मौत हो गई। घटना में घायल लोगों को खंडवा जिला अस्पताल में रेफर किया गया है, जिसमें महिलाएं और बच्चे भी शामिल हैं। घटनाक्रम के बारे में बताया जा रहा है कि दूल्हा कुंवर सिंह की बारात मौजवाड़ी से मेहुली जा रही थी, तभी अचानक ट्रैक्टर का पिछला हिस्सा अलग हो गया और ट्रॉली पुलिया में जा गिरी। पुलिया में गिरने से दूल्हा कुंवर सिंह और उनकी मां के साथ साथ अन्य छह लोगों की ही घटनास्थल पर मौत हो गई। अन्य घायलों को खंडवा जिला अस्पताल में रेफर किया गया। खबर मिलते ही अधिकारी मौके पर पहुंचे और पीड़ितों की मदद की। पीएफआई पर कसा ईडी का शिकंजा, नौ राज्यों के 26 ठिकानों पर चल रही हैं छापेमारी। जी हां, आपको बता दें कि पॉपुलर फ्रंट ऑफ इंडिया से जुड़े नौ राज्यों के 26 ठिकानों पर गुरुवार को प्रवर्तन निदेशालय यानी ईडी ने छापे की कार्रवाई शुरू की है। प्रवर्तन निदेशालय की टीम में पॉपुलर फ्रंट ऑफ इंडिया से जुड़े दुकानों पर मनी लॉन्ड्रिंग के मामले की जांच की जा रही है। ईडी को प्राप्त शिकायतों के अनुसार ग्रुप द्वारा बड़े पैमाने पर विदेशों में धन की लेन देन की गई है। ईडी ने इस संबंध में राजस्थान के जयपुर सहित दिल्ली, केरल, कर्नाटक, महाराष्ट्र, उत्तर प्रदेश सहित कई राज्यों में छापे की कार्रवाई शुरू की है। छापे की कार्रवाई में ईडी की टीम सभी ठिकानों से दस्तावेजों को प्राप्त कर रही है। छापे की कार्रवाई के बाद पॉपुलर फ्रंट ऑफ इंडिया के चेयरमैन ओम अब्दुल सलाम ने ट्वीट कर कहा है कि केंद्र सरकार द्वारा सोची समझी रणनीति के तहत यह कार्रवाई की जा रही है। वहीं राजस्थान के पॉपुलर फ्रंट ऑफ इंडिया की इकाई द्वारा आरोप लगाया गया है कि केंद्र सरकार बदले की भावना से यह कार्रवाई कर रही है। पॉपुलर फ्रंट ऑफ इंडिया कार्यालय पर ईडी की कार्यवाही किसान आंदोलन से भटकाने की कोशिश की जा रही है।
लद्दाख में फिर हालात बिगाड़ने की फिराक में चीन, पेंगोंग झील में भेजी हमले वाली नाव। जी हां, आपको बता दें कि चीन ने अपने हथियारों और गोला बारूद के साथ 10 सैनिकों को ले जाने में सक्षम 928 डी हमले वाली नौकाओं को पेंगोंग झील में भेजा है। नौका वास्तविक नियंत्रण रेखा के करीब है और भारतीय सैन्य प्रतिष्ठान के लिए यह चिंता का बड़ा कारण है। रिपोर्ट में कहा गया है कि चीनी पीएलए में स्वीडिश निर्मित सशस्त्र बल सीबी नब्बे हमले वाली नावें हैं, जो तीन सदस्यीय दल के साथ 20 सैनिकों को ले जा सकती हैं। विशेषज्ञों ने कहा है कि यह संभवतः भारतीय नौसेना के पूर्वी लद्दाख में पेंगोंग झील के पास मरीन कमांडो की तैनाती के जवाब में हो सकता है। एएनआई ने सरकारी अधिकारियों के हवाले से कहा कि भारत के मरीन कमांडो मार्कोस को पेंगोंग झील में तैनात किया गया है, जहां भारतीय और चीनी सेना इस साल अप्रैल मई के बाद से संघर्ष की स्थिति में है। कमांडो को झील में संचालन के लिए नई नावें और बुनियादी ढांचा मिलेगा। इससे पहले संयुक्त राज्य अमेरिका के एक शीर्ष सुरक्षा पैनल ने खुलासा किया है कि चीनी सरकार ने अपने अभियान के हिस्से के रूप में पड़ोसी भारत के खिलाफ गलवान वैली की साजिश रची थी। भारत में कोविड 19 के कुल केस पंचानवे लाख के पार, पिछले 24 घंटों में पैंतीस हजार पाँच सौ इक्यावन नए मामले दर्ज। जी हां, आपको बता दें कि भारत में हर रोज कोविड 19 के मामले बढ़ रहे हैं। संक्रमितों की संख्या पंचानवे लाख के पार हो गई है। स्वास्थ्य मंत्रालय के द्वारा जारी किए गए ताज़ा आंकड़ों के अनुसार देश में कोरोना संक्रमितों की संख्या पंचानवे लाख चौंतीस हजार नौ सौ चौंसठ हो गई है। पिछले 24 घंटों में कोरोना के पैंतीस हजार पाँच सौ इक्यावन नए मामले दर्ज किए गए हैं। पिछले 24 घंटों में चालीस हजार सात सौ छब्बीस मरीज ठीक हुए हैं। इस दौरान 526 कोरोना संक्रमितों की मौत हुई है। अब तक कुल नवासी लाख तिहत्तर हजार तीन सौ तिहत्तर मरीज ठीक हो चुके हैं। एक लाख अड़तीस हजार छह सौ अड़तालीस लोगों की जान गई है। कोरोना के मौजूदा मामलों की संख्या करीब साढ़े चार लाख से कम है। इस समय देश में चार लाख बाईस हजार नौ सौ तैंतालीस एक्टिव केस हैं। आपको बताते चले कि केंद्र सरकार ने कोरोना वायरस वैक्सीन को लेकर साफ किया है कि वैक्सीन हर किसी को नहीं मिलेगी।